नमस्ते गाइस, और आज की fight वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं ट्रिपल सी Henry Cejudo के बारे में। UFC 288 में Henry Cejudo fight करने वाला है Aljamain sterling के साथ for the bantamweight championship belt. तो इसी के बारे में Henry Cejudo ने अपने रीसेंट इंटरव्यू में एक स्ट्रॉन्ग मैसेज सेंड किया Aljamain sterling को। Henry Cejudo ने कहा कि Aljamain sterling उसके लेवल का नहीं है और UFC भी नहीं चाहती कि Aljamain sterling इस बैंटमवेट डिवीजन का चैंपियन रहे, इसीलिए एक हिटमैन की तरह UFC ने उसको हायर किया है Aljamain sterling को बीट करने के लिए। इसके बाद Henry Cejudo ने यह भी कहा कि वो फाइटिंग में एक्टिव रहना चाहता है, इसीलिए Aljamain sterling को हराने के बाद वो एक क्विक टर्न अराउंड करके एक और fight करेगा। तीन साल के गैप के बाद वो क्यों वापस आया, इस पर Henry Cejudo ने कहा कि वो हमेशा चाहता है समथिंग न्यू अचीव करना और इस बार वो रिटर्न मार रहा है क्योंकि उसका मेन गोल है Alexander Volkanovski. वो चाहता है कि वो Alexander Volkanovski को हराकर फेदरवेट चैंपियन बने और इसी के साथ वो UFC का पहला फाइटर बनेगा जिसके पास तीन UFC चैंपियनशिप बेल्ट्स होंगी। अब Henry Cejudo की बात लगी थी तो आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं Henry Cejudo के opponent bantamweight champion Aljamain Sterling ने क्या कहा अपनी नेक्स्ट fight के बारे में। Aljamain sterling श्योर नहीं है कि Henry Cejudo अपने बेस्ट वर्जन को लेके आएगा या फिर वॉश्ड अप वर्जन को। तो Aljamain sterling ने बेसिकली कहा कि Henry Cejudo तीन सालों से काउच में बैठा है, यानी कि Henry Cejudo तीन सालों से इनएक्टिव है। इन तीन सालों में क्या Henry Cejudo पूरी तरह से ट्रेनिंग कर रहा था या फिर वो फनी यूट्यूब वीडियोस बना रहा था, वो इस चीज में श्योर नहीं है, इसीलिए उसे नहीं पता कि क्या Henry Cejudo बेस्ट वर्जन लेके आएगा या फिर वॉश्ड अप वर्जन। अब ये चीज सब जानते हैं कि Henry Cejudo के पास एक ओलंपिक गोल्ड मेडल है, तो इसी के बारे में Aljamain sterling ने कहा कि ये कोई फ्री स्टाइल रेसलिंग मैच नहीं होने वाला है, ये एक मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स fight होने वाली है और वो जानता है कि Henry Cejudo 125 पाउंड से 135 पाउंड्स में मूव किया है, जिसका मतलब ये है कि Henry Cejudo थोड़ा बहुत स्लो होगा, उसके रिफ्लेक्सेस स्लो होंगे और वो इस चीज का पूरा एडवांटेज लेगा। इसके बाद Aljamain sterling ने भी Henry Cejudo को वार्निंग सेंड करते हुए कहा कि अगर उसने मैनेज कर लिया Henry Cejudo को ग्राउंड में लेके जाना और अपने हुक्स को लॉक इन करना तो ये fight बहुत ही जल्दी ओवर होने वाली है। Aljamain sterling ने कहा कि उसके पास weight, height and reach advantage है, तो वो नहीं जानता कि क्यों Henry Cejudo उसको अंडर एस्टिमेट कर रहा। इसके बाद ओवरऑल Aljamain sterling ने यही कहा कि वो Henry Cejudo को चांस ही नहीं देने वाला है अटैक करने का। Henry Cejudo के अटैक से पहले वो Henry Cejudo को अटैक करेगा। अब Aljamain sterling की तरफ से भी ये चीज हम सब जानते हैं कि Aljamain sterling भी 145 पाउंड्स में मूव करना चाहता है और डबल चैंपियन बनना चाहता है। तो इसी के बारे में Aljamain sterling ने कहा कि उसके लिए एक परफेक्ट सिनेरियो होगा कि वो सबसे पहले Henry Cejudo को डिफीट करे, उसके बाद शॉन ओमेली को भी डिफीट करे और फिर जाके 145 पाउंड्स में Alexander Volkanovski या फिर याइर रॉड्रिगेज से fight करे, क्योंकि अल्टीमेटली उसका एम भी डबल चैंपियन का है। उसके पास 145 डिवीजन का साइज है और Aljamain sterling को लगता है कि उसकी रेसलिंग बहुत ज्यादा एडवांटेज देगी बाकी 145 फाइटर्स के अगेंस्ट। ऑल्सो डबल चैंपियन बनने के बाद Aljamain sterling ने कहा कि वो मे बी एक बार टाइटल को डिफेंड करे और फिर उसके बाद रिटायरमेंट ले ले। ऑल्सो इसके साथ ये रही Aljamain sterling की रीसेंट फिजिक वीडियो।
Yeah. Amazing. Thank you so much.
और अब बात करते हैं Conor McGregor की। तो कुछ वीडियोस पहले मैंने कवर किया था कि मैक्स हॉलोवे चाहता है कि वो Rematch fight करे Conor McGregor से। इस चीज के बारे में जब किसी ने ट्वीट किया तो कॉनर ने उसका रिप्लाई देते हुए कहा कि वो कभी भी रिटायर नहीं होगा, इसलिए डेफिनेटली वो दोनों fight करने वाले हैं। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं BKFC Mike Perry versus Luke Rockhold के फेस ऑफ के बारे में। तो रिसेंटली इन दोनों फाइटर्स के काफी क्रिंज वाले फेस ऑफ हो रहे हैं और ये वाला फेस ऑफ भी कुछ कम वियर्ड नहीं था। BKFC के साथ कल UFC fight नाइट भी होने वाली है, जिसकी मेन इवेंट fight है सोंग याडोंग वर्सेस रिकी सिमोन के बीच। तो डेफिनेटली मैं इस मेन इवेंट को तो देखने वाला हूं, बट इसी के साथ मैं BKFC भी देखने वाला हूं, क्योंकि BKFC का कार्ड काफी अच्छा है, स्पेशली इसकी को मेन और मेन इवेंट fight. आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं former welterweight champion Kamaru Usman ने अपडेट दिया अपनी नेक्स्ट fight के बारे में। तो कमारू उस्मान ने कहा कि वो इस फाइटिंग प्रोसेस को काफी इंजॉय कर रहा है और इसी के साथ वो इस स्पोर्ट को फिर से लव करने लगा है। अपनी नेक्स्ट fight का अपडेट देते हुए कमारू उस्मान ने कहा कि मे बी वो नेक्स्ट कपल ऑफ मंथ्स में रेडी हो जाए किसी को बीट करने के लिए। पहले UFC देख रही थी बिलाल मोहम्मद और shavkat rakhmonov की fight करवाने का, उसके बाद ये सामने आया कि बिलाल मोहम्मद चाहता है कि वो कमारू उस्मान के साथ fight करे, बट एंड में fight सेट हुई Belal Muhammad versus Gilbert Burns की। तो रिमेनिंग टू फाइटर्स जो एक्सक्लूड हुए वो थे Kamaru Usman and Shavkat Rakhmonov. तो अगर वाइल्ड गेस करना हो तो मेरी ओपिनियन में Kamaru Usman versus Shavkat Rakhmonov की fight नेक्स्ट हो सकती है। और अगर हम इस मैचअप को भी देखें तो Kamaru Usman versus Shavkat Rakhmonov एक फन fight है देखने के लिए। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं Nate Diaz and Jake Paul के बारे में। तो Nate Diaz versus Jake Paul की बॉक्सिंग fight होने वाली है फिफ्थ अगस्त को, जो शायद से एट राउंड्स की fight है। और इसी के बारे में नेट डियाज ने रिसेंटली ट्वीट करते हुए कहा कि वो चाहता है कि ये बॉक्सिंग fight हो 12 राउंड्स की। जेक पॉल ने स्टीरॉइड्स लिए हैं, तो let's see Jake Paul कैसे fight करता है इन 12 राउंड्स में। तो इसी का रिप्लाई देते हुए जेक पॉल ने कहा कि क्या नेथन डियाज उससे बात कर रहा है, वो ये चीज भूले नहीं है कि नेट डियाज पॉजिटिव पाया गया था स्टीरॉइड टेस्ट में। इसके बाद जेक पॉल ने कहा कि नेट डियाज और उसका boyfriend Conor McGregor juice heads हैं। So that's it for today guys. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।